Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप घी निकाल सकते हैं मलाई से। देखिए, ये मैंने सिर्फ मलाई ली है, ना मैंने इसमें भगोने में पहले दही डाला था, उसके बाद ना मैंने मलाई डाली है, ना मैंने इसको जमाया है और ना ही हम इससे मक्खन निकालने वाले। तो मिनटों में देखिए किस तरीके से हम घी निकालते हैं मलाई से, वो भी सिर्फ आटे की मदद से। तो ये लिया है मैंने आटा। तो देखिए किस तरीके से हम बनाते हैं घी। मलाई को मैं ट्रांसफ़र कर लेती हूँ एक कढ़ाई में, क्योंकि कढ़ाई है वो हैवी बॉटम वाली है। तो आप जब भी कोई बर्तन ले घी निकालने के लिए तो हैवी बॉटम वाला ही बर्तन ले। तो इसमें मैं सारी मलाई को ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। मलाई को मैंने कढ़ाई में डालने के बाद कढ़ाई को रख दिया है गैस पे और कढ़ाई को होने देते हैं हम मेल्ट। मलाई को मैंने डाल लिया है कढ़ाई में। अब कढ़ाई को रख दिया मैंने गैस पे और गैस अब हम मलाई को मेल्ट होने देते हैं। देर बाद ही हमारी मलाई है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। तो इसे मिक्स कर देंगे एक बार ताकि जल्दी से हमारी मलाई है वो मेल्ट हो जाए। दूसरे तरीकों से मलाई निकालते हैं तो पहले मलाई को जमाना पड़ता है, फिर मक्खन निकालना पड़ता है और फिर उसे मक्खन को मेल्ट करके हमें घी बनाना पड़ता है। तो उस इतने लंबी प्रोसेस ना करके हम अगर इस तरीके से बनाएंगे घी तो काफ़ी कम समय में, यानी कुछ ही मिनटों में हमारा घी है वो बनके तैयार हो जाएगा। और इसकी जो क्वांटिटी है वो भी ज़्यादा बनेगी अगर इस तरीके से हम घी बनाएंगे तो। देखिए 4-5 मिनट बाद हमारी मलाई है वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। बिल्कुल भी इसमें मलाई ऐसे नहीं बची है जो नहीं मेल्ट हुई हो, अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। तो अब इसमें डाल देते हैं हम आटा। तो ये लिया है मैंने 1 चम्मच, जो हम रेगुलर खाने के लिए 1 चम्मच यूज करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आटे को कर देते हैं हम मलाई में मिक्स अच्छे से। आटे को हमने अच्छे से मलाई में मिक्स कर दिया है, इसके कोई लम्स ना रहे, इस तरीके से आप मिक्स कर दें और इसे अब पकने दें। देखिए आटे को मलाई में मिक्स करें मुझे 2 मिनट हुए हैं और देखिए हमारी कढ़ाई में किनारों पे घी भी आना स्टार्ट हो गया। तो इसी तरीके से हम पकने देंगे 3-4 मिनट और। मुझे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम इसलिए लगा क्योंकि जो मलाई थी हमारी काफ़ी ठंडी थी, मैंने डायरेक्ट फ्रीज से निकालते ही इसको कढ़ाई में चढ़ा दिया।
अगर आप पहले निकाल के रख देंगे थोड़ी देर पहले तो आपकी मलाई वो थोड़ी गर्म हो जाएगी और आपकी मलाई जल्दी मेल्ट हो जाएगी, तो आपका टाइम और भी कम लगेगा। देखिए घी हमारा अच्छे से निकल रहा है और जो अंदर का मावा है वो इकट्ठा होना स्टार्ट हो गया है। तो जब तक थोड़ी देर और पका लेते हैं घी अच्छे से पक जाए और मावा है जो हमारा थोड़ा इकट्ठा हो जाए, ताकि घी छाने तो ये मावा ज़्यादा फैले ना और इकट्ठा हो जाए एक साथ। तो इसे थोड़ा सा हमें और पकाना है। देखिए हमारा निकल चुका है और मावा वो अच्छे से भी बाइंड हो चुका है। तो गैस का फ्लेम कर देते हैं हम ऑफ और थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। उसके बाद हम घी को छान लेंगे। 5-7 मिनट छोड़ देती हूँ ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए, उसके बाद हम इसे छान लेंगे। घी हमारा ठंडा हो गया है तो इसको मैं छान लेती हूँ एक बार मोटे स्ट्रेनर से, फिर हम पतले वाले से छान लेंगे ताकि बिल्कुल भी जो लेफ्ट ओवर ये मावा बचा है ये बिल्कुल भी हमारी घी में ना जाए। तो इसको मैं छान लेती हूँ। तो देखिए कितना हमारा घी निकला है। बर्तन इस पे लगा देती हूँ मैं एक स्ट्रेनर और इसको छान लेती हूँ घी को। तो इस तरीके से छान लेंगे सारे घी को। देखिए पूरा घी मैंने छान लिया और इस तरीके से दबाते हुए अच्छे से जो भी घी है वो सारा निकाल लेंगे चम्मच की मदद से। तो देखिए लगभग 1 किलोग्राम हमारा घी निकला है और हमारी मलाई भी कोई ज़्यादा नहीं थी, हमारी कढ़ाई छोटी थी इसलिए वो भरी हुई दिख रही थी। तो इसको एक बार मैं वापस छान लेती हूँ ताकि जो छोटे छोटा छोटा जो लेफ्ट ओवर मावा उसके टुकड़े हैं वो भी निकल जाए। तो इसको एक बार बारीक वाले स्ट्रेनर से भी छान लेते हैं। देखिए मैंने बारीक वाले छलने से भी घी को छान लिया, एकदम साफ घी हमारा निकल के तैयार हो गया है। तो इसे लगभग 1 किलो घी हमारा निकल के तैयार हुआ है। तो इसे निकालने में मुझे लगभग 12-13 मिनट का टाइम लगा है क्योंकि मलाई ज़्यादा ठंडी थी। अगर आप 2-3 मिनट थोड़ी देर पहले मलाई को बाहर निकाल के रख देंगे तो 2-3 मिनट आपके और भी कम लगेंगे। तो 10 से 9-10 मिनट में आपका घी लगभग बन के तैयार हो जाएगा और काफ़ी सारा घी इस तरीके से बनाएंगे तो बन जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।